Hello friends, welcome to my channel Ram Technical Help. So friends, अगर आप Windows 10 यूज़ कर रहे हैं और उसके ऊपर एक एरर आ जाता है आप, आपको जब आप अपना इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए जाते हो तो एक network cable is not properly plugged in may be broken और डिटेक्ट एरर। ये एरर आपको कैसे फिक्स करना है हम लोग सब इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. ऐसी बहुत सारी आप वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो laptop, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो तरीके से बताऊंगा कि आप जो ये आपका प्रॉब्लम है वो कैसे फिक्स कर सकते हो। तो ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको मिनिमाइज कर देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर एक सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा आपको Windows 10 के अंदर। यहाँ पर आपको टाइप करना है CMD। यहाँ पर आपको ये कीवर्ड टाइप करना है और यहाँ पर आपका कमांड ऐसा दिख जाएगा। आपको इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक, क्लिक करने के बाद रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है आपको इसको। तो यहाँ पर आपका कमांड लाइन ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको एक कमांड रन करना है। यहाँ पर यहाँ पर फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर एक कमांड रन करना है आपको I P config plus D N S। ठीक है, तो यहाँ पर ये एज it is आपको यहाँ पर टाइप करना है, जैसे कि यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया है। और उसके बाद आपको क्या कर, क्या करना है, एंटर प्रेस करना है कीबोर्ड से। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका विंडोज I P configuration है वो डी एन एस जो, जो आपका सर्वर में प्रॉब्लम था वो कैसे क्लियर कर देगा और उसको वापस से ठीक कर देगा। तो आप चेक कर लेना कि आपका जो प्रॉब्लम आ रहा था वो फिक्स हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपका प्रॉब्लम इससे भी फिक्स नहीं हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर इसको कर देंगे बंद और यहाँ पर इसको भी मिनिमाइज कर देंगे, इसको भी। यहाँ पर आपको एक आइकन दिख रहा होगा नीचे की तरफ इंटरनेट एक्सेस का, यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है। ओके, यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है यहाँ पर, और उसके बाद आपको क्या करना है, ट्रबल शूट प्रॉब्लम्स पर क्लिक कर देना है। तो इससे क्या होगा फ्रेंड्स, जो अगर आपको नेटवर्क का या फिर अडेप्टर का कुछ भी एरर आ रहा है, यहाँ पर उसको डिटेक्ट कर लेगा और उसको रिजॉल्व कर के लिए आपको बोल देगा। तो फ्रेंड्स इसको यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम नहीं मिला है। सो अगर आपका यहाँ पर कुछ भी प्रॉब्लम मिलता है तो वो एक एरर आपको शो कर देगा। यहाँ पर सिर्फ आप उस पर क्लिक करके उसको फिक्स बोल देना है आपको। सो I hope आप समझ गए होंगे कि अगर आपको एरर आ रहा है नेटवर्क केबल का तो वो आपको कैसे ठीक करना है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा है और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you so much.